Hello everyone, Meena Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं स्वादिष्ट ग्रेवी arbi की सब्जी। तो चलिए अब हम arbi की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हाफ के जी arbi ले ली थी, उनको अच्छे से धोकर छीलकर और काट लिया है। आप चाहे तो इनके किसी भी तरीके से पीस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुकर पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो उसके अंदर डालेंगे हम दो बड़े चम्मच तेल। अब तेल भी हमारा गर्म हो गया है तो उसके अंदर डालेंगे हम एक चम्मच ajwain. Ajwain को हम भूनने देते हैं। टू पिंच हींग। और यहाँ पर हम डालेंगे कुछ ड्राई मसाले, जैसे तेज़ पत्ता है, लौंग है, काली मिर्ची है और cinnamon roll है। और साथ में अब हम डाल देते हैं लहसुन, प्याज, मिर्ची और अदरक। उनको हम बारी बारी से डालेंगे एक एक करके और लास्ट में हम प्याज डालेंगे। इनको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो यह लहसुन, मिर्ची, अदरक कहीं से जल भी सकता है। अब हम डाल देते हैं प्याज और प्याज को हम हल्का सा भून लेते हैं। यहाँ पर हमारा हल्का सा प्याज भुन गया है तो उसके अंदर डालेंगे ड्राई मसाले जैसे हाफ टेबल स्पून Haldi Powder, स्वाद अनुसार नमक, half tablespoon red chili powder, one tablespoon dhaniya powder. आप यहाँ पर मसाले कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और साथ में हम पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने मसाले के अंदर पानी डाल दिया है और मसाले को अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर लगभग हमारा मसाला भून चुका है। अब हम डालेंगे इसके अंदर एक टमाटर चॉप्ड किया हुआ। अगर चाहो तो आप यहाँ पर टमाटर की प्यूरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से हम मसाले को भून लेते हैं और इसको लगातार चलाते रहेंगे। आप इस रेसिपी को घर पर ट्राई ज़रूर करें। यहाँ पर मसाला अब लगभग हमारा भून चुका है और अब जो हमने arbi को काट के रखा था उनको इस मसाले के अंदर डाल देते हैं और चमचे से इस तरीके से हम मसाले के अंदर मिक्स कर देते हैं। दो से तीन मिनट हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे ताकि यह arbi मसालों को एब्जॉर्ब कर ले। तो यहाँ पर तकरीबन दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम डालते हैं साथ में पानी अपनी आवश्यकता अनुसार। आपको यहाँ पर ग्रेवी वाली पसंद है तो आप ज़्यादा पानी डालें, अगर कम ग्रेवी वाली पसंद है तो कम पानी डालें। तो यहाँ पर हमने अपने हिसाब से पानी डाल दिया है जि, जितना हमको चाहिए उतना। तो अब हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं तो यहाँ पर हमने कुकर को लॉक कर दिया है, मतलब ढक्कन लगा दिया है और इसको एक सीटी से दो सीटी तक आने तक इंतज़ार करेंगे। तो एक सीटी से दो सीटी लग चुकी हैं और यहाँ पर कुकर की गैस भी निकल चुकी है। देखिए इस तरीके से हमारी सब्ज़ी भी बन चुकी है। और अब हम डालेंगे यहाँ पर धनिया पत्ते। तो देखिए हमने यहाँ पर सब्ज़ी के अंदर धनिया पत्ते भी डाल दिए हैं और इस तरीके से हमने मिक्स कर दिए हैं। यहाँ पर हमारी सब्ज़ी अब रेडी हो गई है। तो अब हम सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। तो यहाँ पर हमने सर्विंग बाउल में सर्व कर दिया है। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो मुझे कमेंट करके बताएँ कि मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को Subscribe करें और BELL ICON प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट।